हेलो, आज हम बात करेंगे serum protein test की। ये टेस्ट क्या होता है, कैसे किया जाता है, क्यों किया जाता है, इस सब के विषय में थोड़ी जानकारी मैं आपको दूंगी। सीरम प्रोटीन्स क्या हैं? हर इंसान के सीरम में बहुत से नॉर्मल प्रोटीन्स पाए जाते हैं। इन प्रोटीन्स के खास फंक्शंस होते हैं। सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाने वाले प्रोटीन्स हैं albumin और globulin. Serum protein test में क्या-क्या टेस्ट इंक्लूड किए जाते हैं? इन टेस्ट में total serum protein, serum albumin, serum globulin और albumin is to globulin ratio include किए जाते हैं। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए एक ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो कि पेशेंट के बाजू से लिया जाता है। क्या इस टेस्ट से पहले कोई खास प्रिकॉशन लिया जाता है? आमतौर पे इस टेस्ट के लिए सुबह का खाली पेट का सैंपल प्रेफर किया जाता है क्योंकि खाना खाने से या एक्सरसाइज करने से इसके वैल्यूज बदल सकते हैं। इन टेस्ट के नॉर्मल वैल्यूज क्या हैं? टोटल सीरम प्रोटीन के लिए नॉर्मल वैल्यूज 6.5 से लेके 8.5 ग्राम्स पर डेसीलीटर ऑफ ब्लड तक हो सकते हैं। सीरम albumin के लिए नॉर्मल वैल्यूज 3.5 से लेके 5.5 ग्राम्स पर डेसीलीटर ऑफ ब्लड तक हो सकते हैं। सीरम globulin के लिए नॉर्मल वैल्यूज 2.5 से लेके 3.5 ग्राम्स पर डेसीलीटर तक हो सकते हैं। लेकिन ये सभी वैल्यूज अलग-अलग लेबोरेटरीज के मुताबिक थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो सकते हैं। ये टेस्ट करने के लिए क्यों कहा जाता है? बहुत सारी ऐसी बीमारियां होती हैं जिनकी वजह से सीरम albumin कम हो जाता है, जैसे लिवर डिजीज, किडनी डिजीज या माल न्यूट्रिशन एटसेट्रा। इन बीमारियों में albumin के कम होने से बॉडी में पानी जमा हो जाता है और पूरी बॉडी में सूजन आ जाती है। सो, इस तरह के पेशेंट में सीरम albumin की मात्रा जानना जरूरी है। बहुत सारी बीमारियों में सीरम globulin की मात्रा बढ़ जाती है, जैसे मल्टीपल माइलोमा, इन्फेक्शंस, मैक्रोग्लोबुलिनीमिया। सो इन बीमारियों के लिए सीरम globulin की मात्रा जानना जरूरी है।